पिंटू ने पिल्ले को इतनी बेरहमी से जमीन पर देबटका के दीपू का नन्ना समन करुणा से पसीज उठा इच्छा हुई के पिंटू को कसकर एक जहापड लगाए पर पिल्ले को गोद में समेटते हुए उससे बस इतना ही कहते बना ऐसे मारा जाता है कहीं? गुंगा जानवर है बेचारा देख लेना भगवान जी तुमें खूब पाप देंगे लेकिन इतनी सी बात पर भी दोनों बहन भाई उस पर चड़ बैठे बड़ा आया भगवान जी का भगत हमारा पिल्ला है हम मारेंगे हजार बार मारेंगे मार डालेंगे तुम बीच में बोलने वाले कौन होते हो? दीपू का सारा आवेश ठंडा पड़ गया पिल्ला कब उसके हाथ से छिनकर पारूल के पास चला गया इसका भी उसे होशना रहा किसी अनाम दुख से सुबकता हुआ वह मम्मी के पास दोड़ आया उनकी गोद में मूँ छुपाते हुए बोला मम्मी, हमें भी एक कुटा ला दीजिये ना, प्लीज मम्मी हस्बे मामूल किताब पड़ रही थी दीपू की गुहार उनके कानों तक पहुचे ही नहीं खीज कर उसने किताब खीच ली क्या है रे, क्यों तंक कर रहा है मम्मी चीखी पढ़ते समय कोई परिशान करे तो उन्हें बहुत गुस्सा आता है पर दिन बर पढ़ती ही तो रहती है अपनी बात कोई कहे भी तो कब कॉलेज के जाने लगी है दीपू की तो मुसीबत हो गई है अब बोलना, क्या बात है हमें एक कुट्दा चाहिए उसने कुन मुनाते हुए अपनी फर्माईश पेश की लकी है तो वह तो पिंटू का है तो क्या सब के लिए अलग-अलग कुट्दे आएंगे वह अकेला ही तो घर बर की नाग में दम किये रहता है लेकिन पारूल पिंटू हमें छूने भी नहीं देते हमें तो अपना वाला चाहिए चाहिए तो पर रखोगी कहा अपना से छुपाने के लिए तो धंग की जगय नहीं ममी ने भुन-भुना कर कहा दीपू ने अपने चारो ओर देखा ममी ठीक ही तो कहती है कितना छोटा सा तो कमरा है वो तो दीपू की खटिया दिन भर ममी के पलंग के नीचे बनी रहती है नहीं तो हिलने की भी जगा न रहे नानी का पूजा वाला कमरा तो है उनकी खाट और ठाकुर जी तो अब स्टोर में पहुँच गए है नहीं तो शायद इसी कमरे में उनकी खुल-खुल खासी भी रात बर सुननी पड़ती ममी तो फिर से अपनी पुस्तक में खो गई थी दीपु उनकी गोद में पड़ा-पड़ा सोचता रहा फिर कुछ देर बाद उब कर बाहर चला आया कमपाउन में पिंटु के दोस्त जोड़ आये थे शाद क्रिकेट खेलेंगे अपमान का घाव अभी ताजा था इसलिए वह चुपचाप बरामदे में निमंत्रण की रहा देखता रहा लेकिन पिंटु के पास धेर सारे लेकिन पिंटु के पास धेर से साती थे वह नक्कु क्यों बनने लगा उनका खेल मजे में शुरू हो गया फिर वहाँ खड़े रहना दीपू को बड़ा दैनियसा लगने लगा वह हाल में चला आया गोल मेज पर धेर सारी पत्रीकाएं पड़ी थी उन्हें लेकर वह सोफे पर बैठ गया और तस्वीरे देखने लगा बच्चो वाला पेज उसने पर डाला कविताएं रठ डाली पहलियों के उत्तर याद कर लिये आप कोई पूछेगा तो पिंटू और पारुल ताकते रह जाएंगे राजा बेटा तो दीपू ही बनेगा शश शश दीपू जी सोफे पर पैर लेकर नहीं बैठती कितनी बार बना किया है उसने चौक कर देखा मामी जी पता नहीं कब कमरे में आ गई थी पता नहीं कब उसने पैर उपर कर लिये थे अंजाने में ही हो जाता है सब वह चुपचा बैठा अपरादी भाव से मामी जी को देखता रहा जो यहां वहां से कागस के टुकड़े बीन रही थी मामी जी उसने साहस बटोडते हुए कहा पिंटू हवाई जाहस बना रहा था यह कच्रा उसी का फैलाया हुआ है कोई भी फैलाय बेटा डांट तो हमी को खानी है मामी जी ने कसैले सुर में कहा तो उसे लगा व्यर्थ ही अपनी सफाई देता रहा है मामी जी को आजकल उसकी कोई भी बात अच्छी कहां लगती है पहले वाला लाड़ प्यार जाने कहां चला गया है होता क्या है कि बच्चे चाहे लड़ाई करें चाहे शरारत नानी जी उसका पक्ष ले लेती है और डांट पढ़ती है पिंटू पर पारूल पर मामा जी भी अपने बच्चों को ही गुड़क देते हैं उससे कोई कुछ नहीं कहता इसलिए हर बार मामी जी का मूँ फोल जाता है बच्चे भी उससे कट जाते हैं इससे तो अच्छा था कि थोड़ी डांट ही पढ़ जाया करे तब इतना अकेला तो नहीं पढ़ जाएगा वह इससे तो सचमुष गाउं में अच्छा लगता था डांट पढ़ती तो सबको एक साथ दादा जी खुश हो जाते तो सबको एक एक चवनी नाम मिलती तब कुलफी वाले की रहा देखने में कितना मज़ा आता दूर से उसकी साइकल की घंटी बचती और सब दोड़ पढ़ते यहां तो कुलफी का नाम भी ले ले तो गजब हो जाए गाओं में सचमुश आनंद था खूब लंबा चोड़ा घर दूर दूर तक फैले खीत बच्चे कहां समा जाते पता ही नहीं चलता मज़े में कुवे पर नहा रहे हैं गन्ना चूस रहे हैं पेड से कच्ची अम्या तोड रहे हैं कोई रोकता नहीं था ना दिन बर जूते मोजे पहनने की बंदिश थी ना बार-बार सौरी और थैंक्यू कहने का जंजट डाइनिंग टेबल पर करीने से पैटकर तमीज से खाना खाने का जिरदर्द भी नहीं था बस जब भी भूक लगी दादी के कले में बाहें डाल दी या ताई जी की साड़ी से लिपट गए फोरण मम्मी को हुक्म हो जाता और वह चुपचाप थाली लगा कर ले आती यहां तो डाटने ही लगती है जाने कौन से अकाल से चला आया है दिन बर भूक भूक ही चिलाया करता है अब उसे बार-बार भूक लग जाती है तो वह क्या करे अंग्रेजी स्कूल की समस्या न होती तो वह काउं में ही बना रहता मम्मी चाहे यहां चली आती यहां उसे जरा भी अच्छा नहीं लगता मम्मी सुबह कॉलिज चली जाती है फिर दिन बर या तो पढ़ती है या बुनाई लेकर बैठ जाती है पापा को लंबी-लंबी चिठिया लिखने का काम और पाल लिया है अब दीपू को भूक लगती है तो वह किस से कहे मामी जी के पास जाने की हिम्मत नहीं पढ़ती नानी मा लाड तो सब करती है पर उनसे होता हवाता कुछ नहीं बस बैठे-बैठे और दिया करती है ममी ने तो जैसे किचन में जाने की कसम ले रखी है यह भी नहीं होता कि एक आद बार नानी की चाये ही बना दे कभी कबार ममी रसोई में चली जाया करें तो दीपो की भी पहुँच हो जाये वहां कितने दिन हो गए हैं उसे आटे की लोई से चिडिया बनाये हुए बिंडी के डंठलों से दिवार पर चितरकारी करना भी वह जैसे भूलता जा रहा है ताजे उबले आलो में नमक लगा कर खाने की बड़ी इच्छा होती है पर मन मार कर रह जाता है कड़ाई में सिखते हुए मुंगफली के दानों की सुगंद से उसके मुं में पानी भर आता है पिंटू उसके हिस्से के 4-6 दाने वैसे उसे पकड़ा भी जाता है पर उनसे मन कहां भरता है मन में तो यही लगा रहता है कि इस पिंटू ने जरूर बैमानी की होगी नारियल की गिरी कसने के बाद जो सफेद सफेद सा मीठा हिस्सा बच रहता है घर पर हमेशा उसके ही हिस्से में आता था पर यहां यहां तो 3-3 दावेदार मुझूद है उसे पिंटू की तरह जबटना भी तो नहीं आता मम्मी का डर बना रहता है फिर पेटू कहलवाने की चिड़ भी हमेशा सिर पर सवार रहती है सोफे पर पाउं रख दो तो कैसे कैसे देखने लगते है फिर खाने के लिए जिद करना तो बड़ी बात है होमवर्क करते करते वहीं बिस्तर पर पसर गया वह थोड़ी देर बाद आके खुली तो देखा मम्मी शीशे के सामने खड़ी जूड़ा बांद रही है पिंटू और पारूल ममी से जूल रहे हैं बुवा पार्क जा रही हो हम भी चलेंगे और बस ममी ने हां कर दी दोनों उचलते हुए कपड़े बदलने चले गए कितना गुसा आया उसे मना क्यों नहीं कर दिया उसने मूँ फुला कर कहा अरे वा ऐसे मना करते बनता है पगले हमसे कुट्टी है दोनों की दिन में दस बार तो तुम्हारी कुट्टी होती है अच्छा चलो हम दोस्ती करवा देंगे दोस्ती तो हो गई पर घूमने का सारा मज़ा किरकिरा हो गया थोड़ी देर को मम्मी के साथ एक अलग दुनिया बसाने की सोच रहा था सब जोपट हो गया अब पूरे रास्ते पिंटू पटर पटर बोलता जाएगा पारुल तो ऐसे चिपट जाएगी जैसे उसकी अपनी मम्मी हो पार्क में मम्मी कहानी भी सुनाएगी तो पारुल गोद में चड़ी रहेगी सबसे ज्यादा मुसीबत यह है कि ये लोग साथ में होते हैं तो मम्मी कुछ भी नहीं खिलाती घर पर तो कभी जी भरकर खाने ही पाता दीपू पार्क में जरूर थोड़ी सी जिद कर लेता है मम्मी फिर कभी कबार दिला भी देती है पर ये लोग साथ में होते हैं तो जट घर चुगली कर देते हैं ना भी करें तो अगले ही दिन किसी को गला खराब हो जाएगा किसी को पेट बस मामा जी फोरण तार जाते हैं कल बुवा जी के साथ पिकनिक मनी होगी क्यों? वह कहते हैं और लगे हाथ मम्मी को भी एक हलकी सी डाट पिला देते हैं पता नहीं कैसे लोग हैं जरा सा कुछ हजम नहीं कर सकते दीपू को कोई खिला कर देखे सच पापा में यह बात अच्छी है खूब खाएंगे खूब खिलाएंगे मम्मी टोकेंगी तो डाड़ देंगे खाने दो उसे अपनी तरह नाजुक मिजाज मत बनाओ अब तो पापा भी चाट पकोड़े खाने के लिए तरस गए होंगे वहां तो ये सब चीजे क्या मिलती होंगी वैसे उस दिन तो मामा जी बतला रहे थे के अब तो लंडन में धेर सारे हिंदुस्तानी होटल खुल गए है सब तरह का खाना मिलने लगा है मतलब पापा वहां भी मज़े कर रहे होंगे और दीपू यहां हिंदुस्तान में भी कुछ चीजों के लिए तरस कया है पार्क में गीली घास पर बैठा वह यही सब सोचता रहा और कुड़ता रहा पापा कब आएंगे ममी रात को उसने रोज की तरह ममी की गोद में दुबकते हुए पूचा क्या पता कब आएंगे मैं तो इतना बोर हो गई हूँ कहीं चलो न ममी कहां चलेंगे बेटा ममी ने हताश स्वर में कहा सच तो था कहां जाएंगे मौसी के यहां अभी पिछली शुट्टियों में ही तो होकर आये है बार बार जाना क्या अच्छा लगता है फिर ले देकर एक गाउं ही रह गया है दीपू की तो महां मोज रहती है पर ममी बेचारी बड़ी परिशान हो जाती है कहने को इतना बड़ा घर है पर धंग का एक कमरा भी नहीं ना बिजली है ना नल बस गर्मी में तपते रहो पानी तो खेर महरी लाती है पर धंग का बाथरूम तो हो ममी हर बार अपना ट्रांजिस्टर ले जाती है पर सुनने का समय ही नहीं मिलता किताब तो वहाँ वह जूती तक नहीं बस दिन भर ताईची के साथ रसोई में गुसी रहती है या गाउं की ओरतों से घिरी दादी के पास बैठी रहती है खूब आगे तक सिर ढगे चुप चुप रहने वाली है ममी कितनी अजनबी सी लगती है कितनी बेचारी सी ना अपनी खुशी के लिए ममी को परिशान नहीं करेगा वह अपने घर कब चलेंगे ममी अपने घर पापा तो आ जाएं पापा कब आएंगे बस घूम फिरकर वही प्रश्न पापा कब आएंगे ममी आखिर पापा की वह चिठी आ ही पहुँची जिसका इतनी बेसबरी से इंतजार था कितना खुश था दिपू उस दिन सारे घर में नाचता हुआ गा रहा था अब तो हम अपने घर जाएंगे मामी जी से आखिर ना रहा गया पूझ ही लिया दिपू जी यह घर किसका है फिर तुम्हारा नहीं है ना उसने बेतकलूफी से कहा यह तो पिंटू लोगों का है हमारा तो भोपाल में है भोपाल को भूल जाओ बेटे अब कलकत्ता की बात करो मामा जी ने पीठ थप तपा कर कहा पर कलकत्ता की कलपना उसे गुदगुदा न सकी उसके मन प्राणों में तो वही पुराना घर बसा हुआ था पापा जी को लिवाने मामा जी के साथ दीपू और मम्मी दोनों बंबई गए थे हवाई जाहास देखने की उसकी बरसों की तमन्ना पूरी हुई थी और वहाँ तो इतने धेर सारे हवाई जाहास थे वहाँ उतने सारे लोगों में दूर ही खड़ा था पापा को बहचान भी न सका पास आने पर भी कुछ देर तो संकोच में दूर ही खड़ा रहा आखिर पापा ने ही उसे गोद में उठा लिया कितना लंबा हो गया है रे उन्होंने प्यार से उसे चुमते हुए कहा वह धीरे धीरे पापा के गालों को छूकर देखता रहा फिर धीरे से बुला पापा अब अपने घर चलेंगे ना पापा उसके लिए धेर सारे खिलोने लाए थे फर वाला कोट, रंगीन स्वेटर, तस्वीरों वाली रंगीन किताबें खुशी का जैसे पुरा सामान ले आये थे पर सबसे बड़ी खुशी थी तो बस घर जाने की अपने घर जाने की पापा आये तो महमान नवाजी का एक लंबा दोर शुरू हो गया कभी किसी के यहां खाने पर जाना है तो कभी किसी के यहां चाय पर दो-चार पार्टियां तो मामा जी नहीं दे डाली दीपो बुरी तरह बोर हो गया था इन लोगों को दो साल से देखते-देखते तंग आ चुका था अब कोई आकर्शन बाकी नहीं था लगता था पापा पता नहीं कितनी लंबी चुट्टी लेकर आये हैं घर चलने का नाम ही नहीं लेते मामा जी के यहां से चले तो सीधे गाउं पहुँचे वहां भी तो इंतजार हो रहा था दादी ने पता नहीं कितनी और कैसी कैसी पूजा रखी हुई थी गाउं पहुचते ही वह खटराग शुरू हो गया मिलने वालों का यहां भी ताता लगा था पापा इंगलेंड क्या हो आए जैसे अजूबा बन गए दादी तो उन्हें ऐसे देखती कि बस रोज शाम को नजर उतारी जाती मम्मी कोने में छिप कर हस्ती रहती राम राम करके चलने का दिन आया तो सब की आँखे गीली हो रही थी पर दीपू का मन बल्लियों उचल रहा था वह अपने घर जा रहा था वहां मेज पर चड़कर हाई चंप लगाएगा अगर मम्मी के साथ उस कबूतर खाने में परवेश करते ही उसका मन बैठने लगा यह क्या मम्मी? यह अपना घर नहीं है यही है बेटा, यह कलकत्ता है यहां ऐसे ही छोटे से घर में राना पड़ेगा धत तेरे की, क्या सोचा था और क्या निकला? दूसरे ही दिन ट्रक आ गया था धीरे-धीरे सामान खुलने लगा तो हर्ष और विसमे से उसकी बाच्छे किल गई वह हर चीज को सूंगता रहा मम्मी छत पर गद्दे सुखाने लगी तो उन पर लोट पोट होता रहा दो साल तक बंद रहने के बाद भी उनमें एक परिचित महक बच गई थी यह है महक, यह है गंद दीपू के मन में सोई यादो को तरो ताजा कर गई दिन भर बनी समरी लेकिन गुमसुम रहने वाली मम्मी गुन-गुनाती हुई काम में जुट गई थी सलवटो पड़ी साड़ी और विखरे विखरे बालों में मम्मी एकदम घरेलू लग रही थी पापा दनादन पैकिंग खोलते जा रहे थे मम्मी सामान धो पूछ कर जमाती जा रही थी दीपू उन दोनों के बीच फुदकता छोटे मोटे काम कर रहा था शाम तक किचन सही शकल में आ गया था ड्राइंग रूम भी बैचनी के लायक हो गया था दोनों हाथ उपर उठा कर पापा ने एक लंबी सी जमहाई ली और एलान कर दिया कि बागी काम कल किया जाएगा और यह भी कि रात का खाना होटेल में खाएंगे एकदम घर में उत्सव कासा वातावरन बन गया उसके हाथ मूँ खूब अच्छे से धुलबा कर ममी ने उसे नए लंडन वाले कपड़े पहना दिये और खुद नहाने चली गई पापा वश बेसिन के सामने खड़े होकर शेव बनाने लगे नाइट सूट पहन कर शेव बनाते पापा उसे बड़े अपने से लगे उनका यह रूप तो वह भूलता जा रहा था जब से आय थे पापा बढ़िया सूट में सजे धजे ही गूम रहे थे लोगों से धीमी धीमी आवाज में बात करते पापा नानी के सामने बड़े अदब कायदे से रहने वाले पापा उसे महमान से ही लग रहे थे गाउं जाने पर सूट तो उतर गया था पर लोग बागों से घीरे बुंदेली घोलते हुए पापा बड़ी दूर की चीज लगते कभी दादी की गोद में सिर रख कर लेट जाते तो कभी ताई जी के पल्लू से हाथ पोचने लगते उस समय बे बिल्कुल बच्चों के से लगते पापा तो बिल्कुल ही नहीं सुनो, मम्मी नहा कर आ गई थी वह गीजर ठीक से काम नहीं कर रहा देख लूँगा अभी गैस कंपनी को कल याद जे फोन तो कर लोगे न येस, बाइ ओल मेंस दीबो के स्कूल का क्या करें मिड सेशन में एडमिशन तो मिल जाएगा न देख लेंगे धेरों स्कूल है यहाँ कहीं न कहीं तो मिल ही जाएगा कहीं न कहीं नहीं जी अच्छा स्कूल चाहिए अच्छा दूद का क्या करेंगे डेरी वाले घर दे जाते हैं क्या पडोस में पूछ लो काम वाली के लिए भी किसी को तलाशना होगा कोई छोकरा या आया ओफो क्या यह सब आज ही की तारीख में तै हो जाना ज़रूरी है पापा एकदम छला पड़े और क्या हर काम मुझे ही करना होगा कम से कम महरी का इंतजाम तो तुम कर सकती हो अडोस पडोस में शरीफ लोग रहते हैं जाकर पूछ लो मम्मी तो एकदम सुबगने ही लगी ओफो पापा ने बेजारी से कहा और मम्मी के पास चले आए एक गाल पर साबुन का जाग भैला हुआ दूसरा सफाचट पेटिकोट ब्लाउज के उपर तोलिया लपेटे मम्मी शंकर जी की तरह बालों का जूड़ा बनाया हुआ सच देखकर इतनी हसी आई दिको को वह बाहर गैलरी में आकर देर तक हंसता रहा मन इतना हलका हो गया था घर अब सचमुश घर बनता जा रहा था झाल